Hello everyone, welcome back to my channel BLOODLINE का नेक्स्ट एपिसोड लेकर आई हूँ and I am really sorry guys, दो दिनों तक वीडियो अपलोड ना करने की वजह से ठंड के बारे मेरा गला खराब हो गया था। तो चलिए शुरू करते हैं आज का एपिसोड। पिछले एपिसोड में हमने देखा था मैडम यू और जियांग चंग का प्लान फ्लॉप हो गया था। उनका प्लान उनके ऊपर ही भारी पड़ गया था और बेचारा विंग वो बीच में फंस गया था। विंग को ये भी नहीं पता कि उसके साथ हुआ क्या है। अभी विंग हॉस्पिटल में है, जियांग चंग चला गया है। विंग कंफ्यूज है कि क्या हुआ है, जियांग चंग के साथ सब इतना रूड बिहेव क्यों कर रहे थे। विंग पूछता है शिचनगा से कि क्या हुआ है। विंग के सवाल को सुनकर शिचनगा मेंगाओ की तरफ देखते हैं। मेंगाओ और शिचनगा दोनों ही हेजिटेशन फील कर रहे थे, उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि वो बताए कैसे। दूसरी तरफ wangji जो अपने ही कैलकुलेशन में लगा हुआ था। wangji ने कहा, मैं बताता हूँ। ये बोलकर wangji बैठ गया था। विंग भी wangji की तरफ देख रहा था। wangji ने कहा, तुम्हें मेडिसिन दिया गया था जिससे खाकर तुम अपने हीट में आ गए थे। जैसे ही wangji ने ये कहा ना, विंग शॉक्ड हो गया। उसने कहा, क्या? लेकिन लेकिन किसने? wangji कहता है, तुम्हारा ब्रदर। जैसे ही wangji ने ये कहा ना, विंग और भी ज्यादा शॉक्ड हो गया। उसको समझ नहीं आ रहा था कि जियांग चंग वो ऐसा क्यों करेगा, वो विंग को मेडिसिन क्यों देगा, वो भी हीट में आने का। जियांग चंग विंग को पसंद नहीं करता है, कभी भी नहीं करता है। लेकिन जियांग चंग मैडम यू की तरह नहीं है। जियांग चंग विंग को हर्ट नहीं करना चाहता। मैडम यू के साथ रह रहकर जियांग चंग के दिल में विंग के लिए प्यार नहीं है, लेकिन मैडम यू की तरह नफरत भी नहीं है। ऐसा बहुत बार हुआ है जब जियांग चंग ने विंग को मैडम यू के हाथ से बचाया है, मैडम यू के पनिशमेंट से बचाया है। तो विंग को बिल्कुल भी हजम नहीं हो रहा था कि जियांग चंग ने उसे ऐसा मेडिसिन दिया है, अगर दिया भी है तो क्यों दिया है, वजह क्या था। जियांग चंग अभी जिस तरीके से विंग के सामने रोकर गया है, उससे तो विंग को बिल्कुल भी नहीं लगता कि जियांग चंग ने उसे जानबूझकर ये दवाई दिया होगा। कुछ और हो सकता है, कुछ ऐसा जो वो मिस कर रहा है, लेकिन क्या? विंग अपने ही सोच में था और wangji विंग के ख्यालों को समझ पा रहा था। wangji ने कहा, ये जाल तुम्हारे लिए बिछाया नहीं गया था विंग, तो अपने दिमाग में इतना जोर मत डालो, तुम तो बस बीच में आ गए थे। ये सुनकर और भी ज्यादा शॉक्ड हो गया था विंग। हाँ, वो यही सोच रहा था कि ये सब कुछ बिल्कुल भी उसके साथ नहीं होना चाहिए था। जियांग फैमिली उसके साथ ऐसा कुछ क्यों करेंगे जब आज उनके लिए इतना बड़ा दिन था। मैडम यू तो आज के दिन उसके साथ कोई तमाशा नहीं करने वाले, और ऊपर से मैडम यू को पता भी नहीं था कि उससे इनवाइट किया गया था।
तो विंग यही सब कुछ सोच रहा था। शिचनगा और मिंग्याओ भी वहां पर थे, वो भी सोच में थे। wangji ने कहा, अभी भी आप सब सोच रहे हो। जियांगचंग और मैडम यू ने इस प्लान को किसी और के लिए सजाया था, विंग तो बीच में आ गया। शिचनगा कहते हैं, हाँ wangji समझ आ रहा है तुम्हारा बात, लेकिन किसके लिए? जियांग आज, आज के दिन जो उनके लिए इतना इम्पोर्टेंट है, उनकी बेटी के लिए इतना इम्पोर्टेंट है, आज के दिन ऐसे तमाशा क्यों करना चाहेंगे? wangji कहता है, जियांग फैमिया नहीं, जियांग चंग और मैडम यू, और वो तमाशा नहीं करने वाले थे, उनका प्लानिंग तो कुछ और था। आपने नोटिस किया ब्रदर, जूस पीने के बाद विंग को अजीब फील होना शुरू हुआ था, उस जूस में कुछ था। जैसे ही wangji ने ये कहा, मिंग्याओ, शिचैन और विंग सबको रियलाइज हुआ कि हाँ जूस में कुछ था। फिर wangji ने कहा, वो जूस किसके लिए था ब्रदर? शिचनगा हैरान हो गए थे, वो उनके लिए था। शिचनगा कहते हैं, वो, वो मेरे लिए था? मिंग्याओ के सामने भी चीजें क्लियर हो रहा था अभी। मिंग्याओ भी अब धीरे-धीरे समझ रहा था। शिचनगा कहते हैं, लेकिन मेरे लिए क्यों? wangji मिंग्याओ और शिचन दोनों को देखता है और कहता है, ब्रदर आप मिंग्याओ से इतना प्यार करते हो कि आप दूसरों की तरफ देखते ही नहीं हो। आपके आसपास आपके बहुत सारे एडमायर्स घूमते रहते हैं। जियांगचंग भी उनमें से ही एक था, आपने नहीं देखा? अभी थोड़ी देर पहले हम क्या सोच रहे हैं जियांगचंग के बारे में, उससे जियांगचंग को कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आप क्या सोचते हो उससे उसे फर्क पड़ रहा था। वो आपको कन्विंस करने की कोशिश कर रहा था कि ऐसा कुछ नहीं है। शिचनगा कहते हैं, हाँ डॉक्टर जियांग ने ऐसा किया, बट ऐसा भी तो हो सकता है कि मैं डॉक्टर जियांग का सीनियर हूँ और वो बस अपनी नौकरी को खोना नहीं चाहते, इसलिए उन्होंने ऐसा किया। wangji ने अपना सर ना में हिलाया और बोला, नहीं ब्रदर, मैंने जियांग हाउस में भी देखा, जब आप विंग को मेडिसिन दे रहे थे तब मैडम यू के चेहरे पर गुस्सा था, वो बहुत गुस्से में थे, उनका प्लान फ्लॉप जो हो गया था, वो आपको रट में लाना चाहते थे। और फिर इसके बाद wangji चुप हो गया था। अब शिचनगा और मिंग्याओ समझ रहे थे, विंग भी समझ रहा था कि क्या प्लान था जियांगचंग और मैडम यू का। विंग को बहुत गुस्सा आ रहा था मैडम यू पर। जियांगचंग एक टीनेजर है, विंग 19 साल का है, जियांगचंग अभी 20 साल का है। तो विंग समझ सकता है कि शायद वो शिचनगा से प्यार करने लगा था, इसलिए उसने ये सब कुछ किया। लेकिन मैडम यू वो तो समझदार है, वो तो अपने बेटे को समझा सकती थी ना, वो अपने बेटे के साथ ऐसे काम में इन्वॉल्व हुई क्यों? विंग को बहुत गुस्सा आ रहा था। शिचनगा को यहाँ पर समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे, अब वो करे तो करे क्या। मिंग्याओ ने शिचनगा के हाथ पर अपना हाथ रखा और बोला, शिचैन टेंशन मत लो, तुमने कुछ नहीं किया। अगर तुमसे कोई एक तरफा प्यार कर रहा है तो तुम कुछ भी नहीं कर सकते।
शिचनगा ने अपना सर नोट किया और बोला हाँ मिंग्याओ, मैं समझता हूँ, लेकिन ऐसी हरकतें, ये तो डेंजरस है। अगर विंग के साथ कुछ गलत होता या फिर अगर मैं अपने रट में आ जाता तो क्या होता? विंग ने कहा, गगा, आप जियांग जियांग के खिलाफ एक्शन लीजिए। मैं चाहता हूँ कि आप ले एक्शन। अगर उसने ये करने का एक बार हिम्मत किया है तो वो दोबारा भी करेगा। अपने दिमाग से ना सही, अपनी मदर के दिमाग से ज़रूर वो करेगा। और शायद दोबारा जब वो करे तो वो सक्सेसफुल हो जाए। हमें उसे दोबारा मौका नहीं देना है। विंग के बातों को सुनकर wangji ने अपना सर नोट किया। wangji भी विंग के बातों से सहमत है। शिचनगा ने बस नोट किया विंग के बातों पर अपना सर और फिर कहा, ठीक है, अभी तुम रेस्ट करो। विंग ने कहा, मैं तो अभी एकदम ठीक हूँ, मुझे घर जाना है, मुझे हॉस्पिटल नहीं पसंद है। शिचनगा स्माइल करते हैं और विंग को एक बार चेक करते हैं। नहीं, विंग अभी एकदम ठीक है, उसका टेम्परेचर नॉर्मल हो चुका है। तो शिचनगा ने विंग को कुछ दवाई दिया और हॉस्पिटल से रिलीज कर दिया। शिचनगा हॉस्पिटल में ही रह गए थे, उन्हें इस बारे में अपने ग्रुप से मीटिंग करना है। wangji मिंग्याओ और विंग को विंग के घर पर छोड़ने के लिए गया था। wangji अभी भी वरीड था। विंग चल पा रहा था, लेकिन फिर भी मिंग्याओ ने विंग को कंधे से अच्छे से पकड़ के रखा था। मिंग्याओ विंग को बेड पर लिटा देता है और wangji भी विंग के बेडरूम में आ गया था। विंग को कंफर्टेबली लेटाने के बाद मिंग्याओ विंग के लिए कुछ खाना बनाने के लिए चला गया था। मिंग्याओ के जाते ही wangji विंग के पास बैठा और wangji ने विंग के हाथों को पकड़ लिया। विंग wangji के चेहरे पे वरीडनेस देख पा रहा था। विंग ने स्माइल किया और बोला, don't worry, मैं ठीक हूँ, मुझे कुछ नहीं हुआ। wangji ने अपना सर नोट किया और बोला, हम्म, लेकिन अगर तबीयत खराब लगे तो प्लीज़ मुझे कॉल करना और मुझे बताना, मैं तुरंत आ जाऊंगा। विंग ने अपना सर नोट किया। फिर wangji अपने घर के लिए निकल गया था। घर पहुंचने के बाद ही wangji ने अपने असिस्टेंट शुयांग को कॉल किया और बोला, जियांग कॉरपोरेशन के बारे में सब इंफॉर्मेशन देने के लिए। जियांग कॉरपोरेशन का नेटवर्क कितना है, जियांग कॉरपोरेशन किन किन कंपनीज के साथ मिलकर काम करता है, अभी जियांग कॉरपोरेशन के पास कितने काम है और अभी जियांग कॉरपोरेशन के पास कितने शेयर होल्डर्स हैं, सारा इंफॉर्मेशन देना होगा। श्रेयांग ने बस अपना सर नोट किया और बोला, ठीक है सर, मैं देखता हूँ। ये कहते हुए श्रेयांग ने कॉल कट कर दिया था। श्रेयांग लग गया था अपने काम में और wangji सीधा फ्रेश होने के लिए चला गया था। शावर के नीचे wangji अपना सर झुका के अपने आंखों को बंद करके रखा था। उसका बॉडी बहुत हीट हो गया था। वो अपने आप को कंट्रोल किए हुए था। विंग का फेरोमोन कितना स्ट्रांग है और किस तरीके से wangji के ऊपर असर करता है वो wangji को भी फील हो रहा था।
इतनी देर तक, इतनी देर तक wangji एक प्रेशर में था, वो टेंशन में था, उससे नर्वसनेस फील हो रहा था विंग को ऐसे देखकर, और साथ में वो बहुत ज़्यादा गुस्से में था, वो जियांग फैमिली के ऊपर गुस्से में था। बट अभी जैसे ही wangji ने वॉशरूम में आके अपने क्लोथ को रिमूव किया, जैसे विंग का फेरोमोन उसके बॉडी से रिलीज हुआ, और ये इतना स्ट्रांग है कि wangji का पूरा बॉडी स्टिफ हो गया था कुछ ही सेकंड में। wangji अभी इस सिचुएशन में अपने आप को शांत करने के अलावा कुछ कर नहीं सकता, इसलिए wangji ने यही किया। फिर wangji अच्छे से बात लेता है और वो बाहर आ जाता है वॉशरूम से। नेक्स्ट मॉर्निंग तो जियांग फैमिली के लिए एक नॉर्मल मॉर्निंग था, लेकिन जियांग फैमिली को आइडिया ही नहीं था कि आज का दिन उनके लिए बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं होगा। खैर नेक्स्ट मॉर्निंग wangji के ऑफिस डेस्क के ऊपर जियांग कॉरपोरेशन का पूरा डिटेल्स था, मतलब सब कुछ। वहाँ पर जियांग कॉरपोरेशन के पहले जो मालिक थे, मतलब जियांग फैमिया और विंग के फादर, उन दोनों के टाइम का भी सारा डिटेल्स था। wangji ने अच्छे से फाइल को पढ़ा, उसे ये पता चला कि जियांग कॉरपोरेशन को जियांग फैमिया ने खड़ा नहीं किया था, जियांग कॉरपोरेशन को तो विंग के फादर ने खड़ा किया था। जियांग कॉरपोरेशन का शुरुआत विंग के फादर ने किया था। तब जियांग फैमिया एक अलग कंपनी में मैनेजिंग डायरेक्टर का काम किया करते थे। फिर जब जियांग कॉरपोरेशन धीरे-धीरे एक बड़ा कंपनी बनता गया, तब विंग के फादर ने जियांग फैमिया को अपने साथ इन्वॉल्व किया था। विंग के फादर ने जियांग फैमिया को एज अ मैनेजिंग डायरेक्टर अपने कंपनी में जियांग कॉरपोरेशन में जॉब दिया था। और फिर जब विंग के फादर और मदर का डेथ हुआ तो जियांग फैमिया ही लीगली जियांग कॉरपोरेशन का अगला हकदार बन गए थे। विंग के फादर ने अपने ब्रदर पर भरोसा किया था। उन्होंने सोचा था जैसे उन्होंने अपने पूरी जिंदगी अपने ब्रदर के बच्चों को अपना बच्चा समझकर प्यार दिया, अपनापन दिया, उन्होंने यही समझा था कि उनके जाने के बाद भी शायद जियांग फैमिया उनके बेटे को उनका अपना बेटा समझकर प्यार देंगे, विंग को उसका हक देंगे। लेकिन यहाँ तो उल्टा ही हुआ, विंग का हक गया तेल लेने। विंग को तो जियांग फैमिली में जो उनका पुश्तैनी घर है, जहाँ पर विंग का भी पूरा अधिकार है, वहाँ पर भी रहने का हक नहीं मिला था। वहाँ से भी उसे टॉर्चर किया गया और उसे उस घर से निकलने में मजबूर कर दिया गया था। यह सब कुछ wangji सोच रहा था और फाइल को अच्छे से देख रहा था। उसे एक एक चीज पढ़ के ना बहुत गुस्सा आ रहा था। उसने पहले हाँ इन्वेस्टिगेशन किया था, बट इतना डिटेल्स में नहीं। उसने बस जियांग फैमिली में कौन-कौन है, वो कैसे है, यही सब किया था इन्वेस्टिगेशन, और कुछ नहीं।
बट अभी जब हिस्ट्री के बारे में वो सोच रहा था, पढ़ रहा था, तो वो और भी ज़्यादा गुस्सा हो रहा था। उसने श्रेयांग से कहा, जियांग कॉरपोरेशन के जितने भी शेयर होल्डर्स हैं उनसे जियांग कॉरपोरेशन का शेयर खरीद लो। अगर वो ना बेचना चाहे तो भी खरीदो, दुगने दाम से खरीदो, मुझे सारे के सारे शेयर्स चाहिए। यह सुनकर श्रेयांग हैरान हो गया था। दुगने दाम से शेयर खरीदना? आ, चलो ठीक है, अगर बॉस कह रहे हैं, अगर उसका बॉस चाहता है ये, तो श्रेयांग यही करेगा। इसलिए श्रेयांग ने अपना सर नोट किया और वो वहां से चला गया। श्रेयांग ने आधे दिन के अंदर, मतलब लंच के पहले ही जियांग कॉरपोरेशन के सारे के सारे शेयर्स खरीद लिए थे, वो भी लीगली सारा काम फिनिश किया था उसने। वो इतना ज़्यादा फास्ट था। श्रेयांग के काम से wangji खुश था। श्रेयांग फास्ट हो भी क्यों ना, वो wangji के साथ काम करता है, उससे अपग्रेडेड और फास्ट दोनों होना चाहिए, वरना उसका जॉब चला जाएगा। लंच के बाद श्रेयांग ने सारे पेपर्स को wangji के सामने रख दिया था। वो सारे डॉक्यूमेंट्स थे शेयर खरीदने का। wangji ने सारे डॉक्यूमेंट्स को एक बार फिर उसने चेक किया और वो सारे के सारे शेयर्स किसके नाम पर खरीदे गए थे, वो सब विंग के नाम पर खरीदे गए थे। एक भी शेयर wangji ने अपने नाम पर नहीं खरीदा था, सारा शेयर विंग के नाम पर। जियांग कॉरपोरेशन का 75% शेयर विंग के नाम पर आ गया था, एक दो परसेंट नहीं, जियांग कॉरपोरेशन और विंग का था। दूसरी तरफ हमें जियांग चंग को दिखाया जाता है जो हॉस्पिटल आया हुआ था। उसे सुबह सुबह लैंड हॉस्पिटल से कॉल आ गया था, उसे बुलाया गया था। जियांग चंग अभी मीटिंग हॉल में बैठा हुआ था जहां पर हॉस्पिटल मैनेजमेंट के सारे बड़े लोग बैठे हुए थे। शिचन भी वहां पर था और कुछ और जो हॉस्पिटल को मैनेज करने में शिचन का हेल्प करते हैं, वो भी डॉक्टर्स थे लेकिन बड़े। वह सभी एक साथ बैठे हुए थे। वहां पर एक सीनियर डॉक्टर कहते हैं, डॉक्टर जियांग, आपने जो किया वो एक क्राइम है, आपको पता है? आपने मेडिकल रूल्स को तोड़ा है, आपसे हमने ये उम्मीद नहीं किया था। जियांग चंग ने अपना सर झुका लिया था। वो सीनियर डॉक्टर आगे कहते हैं, आपने जो क्राइम किया है उसका सज़ा आपको मिलना चाहिए, आपको शुक्रगुजार होना चाहिए आपके ब्रदर का। आपके ब्रदर ने हमसे रिक्वेस्ट किया कि हम आपके खिलाफ लीगली एक्शन ना ले। अगर उन्होंने हमसे ये रिक्वेस्ट नहीं किया होता तो अब तक आप जेल में होते, हमारे सामने नहीं बैठे रहते। खैर, उन्होंने रिक्वेस्ट किया, हमने माना, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आपको सज़ा नहीं मिलेगा। आपका मेडिकल लाइसेंस बैंड कर दिया जाएगा। आपने मेडिकल फील्ड का गलत फ़ायदा उठाया है इस वजह से, और आपको दोबारा कभी किसी हॉस्पिटल में नौकरी भी नहीं मिलेगा और साथ में इस जॉब से भी आपको निकाला जाता है। ये कहते हुए जियांग चंग के सामने एक रेजिग्नेशन लेटर दे दिया जाता है।
जियांग चेंग के आंखों से आंसू निकल रहे थे। वो अपना सर ऊंचा करके देख भी नहीं पा रहा था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि उसे क्या हो गया था कि उसने अपनी मदर का साथ दिया और अपने ही पैरों पर कुल्हाड़ी मार लिया। उसे बहुत गिल्टी महसूस हो रहा था। वो कुछ नहीं कर सकता। उसने सब कुछ खो दिया। पहले डॉक्टर शिचन के आंखों में एटलीस्ट उसके लिए रिस्पेक्ट था, बट अभी नफरत है। अभी एक अजीब सा ही लुक है डॉक्टर शिचन का। जियांग चंग ये सब कुछ और हैंडल नहीं कर पाएगा, इसलिए जियांग चंग तुरंत वहां से उठता है, अपना रेजिग्नेशन लेटर लेता है और चला जाता है। वो सीधा जियांग मेंशन ही आया था। उसका सब कुछ खत्म हो गया, उसका कैरियर बर्बाद हो गया। घर आके उसे एक और बड़ा झटका लगता है। उसे पता चलता है कि लैंड कॉरपोरेशन ने जियांग कॉरपोरेशन के सारे शेयर होल्डर्स से शेयर्स खरीद लिया है। अब लैंड कॉरपोरेशन के पास जियांग कॉरपोरेशन के 75% शेयर है, मतलब वही अब जियांग कॉरपोरेशन के मालिक है। मैडम यू अपने सर पर हाथ रख के बैठे हुए थे। उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। उनका सब खत्म हो गया, सब कुछ। वहां पर दो इंसान ऐसे थे जिन्हें बिल्कुल भी बुरा नहीं लग रहा था, एक यानली और दूसरा जियांग फैमिया खुद। जियांग फैमिया के मुंह से यानली ने सुना था कि कल क्या-क्या हुआ है और कल से मैडम यू कितनी गुस्से में है। वो मतलब पार्टी खत्म होने के बाद वो तो बोले जा रही थी ना कि उनका सब खत्म हो गया, उनका प्लान खत्म हो गया, जियांग चंग इतना अपसेट है। तो यानली को कहीं ना कहीं भनक लग गया था कि कुछ ना कुछ बुरा किया है इन दोनों ने मिलकर। तो उसे उतना दुख नहीं हो रहा था। जो कुछ भी आज सुबह से हो रहा था जियांग फैमिली के साथ, उसे देखकर उसे थोड़ा सा भी दुख नहीं हो रहा था। वो बहुत शांत थी। मैडम यू बिल्कुल भी शांत नहीं थी। और दूसरी तरफ जियांग फैमिया, उन्हें तो बिल्कुल भी मतलब उन्हें कुछ फर्क ही नहीं पड़ रहा था। उन्होंने हमेशा से जियांग कॉरपोरेशन को अपने ब्रदर का ही समझा था। वो तो उनकी वाइफ है जिन्होंने उनके ब्रदर का सारा कुछ हड़प लिया था एकदम। और आज अगर वो सब कुछ किसी और के पास जा रहा है तो भी जियांग फैमिया को कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि अब तक जियांग कॉरपोरेशन थोड़ी ना उनके पास था। सब कुछ तो मैडम यू खुद हैंडल किया करती थी। और मैडम यू है जो विंग के मदर और फादर के डेथ के बाद जियांग कॉरपोरेशन को हड़पने में सब कुछ मतलब हर एक चीज़ वो कर चुकी थी जो बहुत ही गलत है। उन्होंने जितने भी शेयर होल्डर्स हैं उन्हें पैसे दिया और गलत गलत काम किया, गलत तरीके से ही वो जियांग कॉरपोरेशन को आगे लेकर जा रहे थे। और आज अगर जियांग कॉरपोरेशन उनके हाथ से गया है तो गलती उन्हीं का है। तो जियांग फैमिया को अभी बिल्कुल भी बुरा नहीं लग रहा था। जियांग फैमिया जो आराम से बैठे हुए थे। अब हमें विंग को दिखाया जाता है जो सूप पी रहा था।
उसे बहुत ही अच्छी तरीके से रखा जा रहा था, एकदम बेबी जैसे रखते हैं ना कोई बेबी को, उसी तरीके से विंग को रखा जा रहा था। विंग को इतना हंसी आ रहा था ना, विंग बार बार बोल रहा था, गगा मैं कोई बच्चा नहीं हूँ और मैं एकदम ठीक हूँ। हाँ शायद कल तबीयत खराब हो गया था, बट उसके बाद से मैं एकदम ठीक हूँ, मैं चल पाऊंगा, दौड़ पाऊंगा, मुझे कुछ भी नहीं होगा। बट मिंग्याओ है वो कुछ भी नहीं सुन रहा था। उसने तो साफ साफ कहा था कि तुम बिस्तर से मत हिलना, मैं तुम्हारे लिए खाना लेकर आऊँगा और अगर तुम्हें वॉशरूम भी जाना है तो भी तुम मुझे बुलाना, मैं तुम्हें लेकर जाऊंगा। विंग बस हंसे जा रहा था सच में। मिंग्याओ ने विंग का कान पकड़ा और खींचते हुए बोला, तुम्हें बहुत हंसी आ रहा है हाँ? तुम्हारे ब्रदर ने मुझसे कहा है कि तुम्हारा ध्यान रखा जाए, तुम्हें अच्छे से प्रॉपर रेस्ट दिया जाए, तुम्हारा तबीयत अभी ठीक नहीं है, तुम्हें लग रहा होगा कि तुम रिकवर कर चुके हो, लेकिन ऐसा नहीं है। विंग ने अपने कान को मिंगाओ से छुड़ाते हुए कहा, आ गगा दर्द हो रहा है। अच्छा ठीक है ना, मैं रेस्ट करूंगा, मैं अब कंप्लेन नहीं करूंगा। मिंगाओ ने कहा, हम्म, अब गुड बॉय की तरह यहाँ पर बैठो और सूप फिनिश करो। विंग को आइडिया था कि जियांग चेंग को आज पनिशमेंट मिलने वाला है, इसलिए विंग का दिल कहीं ना कहीं थोड़ा उदास था। लेकिन विंग को बिल्कुल भी आइडिया नहीं था कि वो अब जियांग कॉरपोरेशन का लीगल मालिक बन चुका है, उसे बिल्कुल भी आइडिया नहीं था। अब हमें शाम का वक्त दिखाया जाता है। शिचनगा आए थे। शिचनगा ने विंग से और मिंगाओ से कहा कि जियांग चेंग को पनिशमेंट मिला है, बट उतना बड़ा नहीं जितना उसे मिलना चाहिए था। विंग के रिक्वेस्ट को शिचनगा ने सुना है और माना भी है। विंग बहुत ज़्यादा थैंकफुल है। विंग ने एक बार फिर शिचनगा को थैंक यू किया। शिचनगा ने बस अपना सर नोट किया। शिचनगा आज यहाँ पर कुछ और बोलने आए थे। आज पूरा दिन जियांग चेंग के जाने के बाद शिचनगा सोच में पड़े हुए थे। जो चीज़ जियांग चेंग करने के बारे में सोच रहा था, अगर वो अपने प्लान में सक्सेसफुल हो जाता तो शिचनगा क्या करते, वो मिंग्याओ को अपना चेहरा कैसे दिखा पाते। वो आज पूरे दिन यही सोच रहे थे और उन्होंने पूरे दिन के बाद कुछ डिसीजन लिया था, कुछ डिसाइड किया था और वो चाहते हैं कि मिंग्याओ उनके बात को सुने और माने भी। इसलिए शिचनगा आज मिंग्याओ से अलग से बात भी करना चाहते हैं। विंग ने शिचनगा की बात को सुना और विंग ने कहा, ठीक है, मैं ड्राइंग रूम में हूँ और आप लोग बेडरूम में जाइए और बात कीजिए, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है और मैं डिस्टर्ब भी नहीं करूँगा। विंग थोड़ा नॉटी टोन में कह रहा था और शिचनगा और मिंगाओ ये समझ रहे थे। मिंगाओ ने शिचनगा की तरफ देखा और विंग की तरफ भी एक गुस्से वाला लुक दिया। विंग ने बस अपने मुंह पर अपना हाथ रख दिया। फिर शिचनगा हंसते हुए मिंगाओ को लेकर चले गए थे। विंग एक टीनेजर है तो उसके दिमाग में शायद सबसे पहले यही ख्याल आया। शिचनगा हंस रहे थे। खैर अभी मिंगाओ और शिचनगा विंग के बेडरूम में थे।
मिंग्याओ बैठा हुआ था और वो पेशेंटली इंतज़ार कर रहा था कि शिचनगा क्या बोलना चाहते हैं। शिचनगा ने कहा, मिंग्याओ, मैंने कुछ डिसाइड किया है। मिंग्याओ ने कहा हम्म बोलो क्या हुआ? शिचनगा अब मिंग्याओ के सामने घुटनों पर बैठते हैं और कहते हैं, चलो शादी करते हैं। ये इतना सडन था मिंग्याओ के लिए कि वो शॉक्ड में आ गया। उसने कहा, क्या? शिचनगा मिंग्याओ के दोनों हाथों को टाइटली पकड़ते हैं और कहते हैं हम्म चलो शादी करते हैं। मुझे बस अब तुम्हारे साथ रहना है। बहुत हो गया, मैं अब तुम्हारे बिना नहीं रह सकता। अगर हमारे नसीब में बेबी नहीं है तो बेबी ना सही, लेकिन इस रीज़न की वजह से हम एक दूसरे से अलग क्यों रहे? मिंग्याओ फिर से शिचन को समझाना चाहता था कि अंकल नहीं मानेंगे। शिचनगा ने कहा, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, मैंने बहुत ज़्यादा टाइम दिया है अंकल को, बट अब नहीं, अब और नहीं। अंकल माने ना माने मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मुझे बस तुमसे शादी करना है, बस तुमसे शादी करना है। मैंने हमेशा तुम्हें सपोर्ट किया है, तुम्हारे डिसीजंस को रिस्पेक्ट दिया है, तो क्या एक बार, एक बार तुम मेरे इस डिसीजन को मान नहीं सकते? शिचनगा के आंखों में होप था। मिंग्याओ देख रहा था। उसने भी बहुत ज़्यादा लोगों की बातों को सुना है, इंतज़ार किया है कि लोग उसे एक्सेप्ट करेंगे, एक दिन प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, तब वो शिचन के साथ खुशी-खुशी शादी करेगा, सब हैप्पी होंगे, बट ऐसा कुछ नहीं हुआ। ये सब रियलिटी में होना ही नहीं है कभी। और वो इन सारी चीज़ों को सोचकर अपने फ्यूचर को बर्बाद कर रहा है। मिंग्याओ ने शिचन के तरफ देखा और बोला, ठीक है चलो शादी करते हैं। शिचन का इतने खुश हो गए थे ना, उन्होंने तुरंत मिंग्याओ को हक कर लिया था। मिंग्याओ ने कहा, शिचन विंग बाहर है। शिचन का कहते हैं, कोई बात नहीं। हे एवरीवन, आज का एपिसोड यहीं पर ख़त्म होता है। ज़रूर बताना आज का एपिसोड कैसा लगा। बाय बाय, कल मिलेंगे एक न्यू एपिसोड में।